नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों, बहुत सारे कमेंट्स आप लोगों के आ रहे थे कि सर कोई नई जानकारी दीजिए, PACL से संबंधित निवेशकों को पैसे मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। कुछ का ये भी कमेंट है कि सर land allotment का बता दीजिए। कुछ ने ये भी कमेंट्स किए हैं कि सर दस हज़ार से ऊपर कब तक जो है रिफंड का पैसा दिया जाएगा SEBI की तरफ से। और कुछ का ये भी कहना है कि सर पैसे शायद मुश्किल हैं, मिल नहीं पाएंगे। और कुछ के ये भी कमेंट्स है कि सर हमारे बैंक अकाउंट में अभी पैसे आए नहीं हैं। कुछ के ये भी कमेंट्स है कि सर आ, हम ज़्यादा परेशान हैं, हमें सबसे पहला पैसा मिलना चाहिए और SEBI कमेटी पैसे क्यों नहीं दे रही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर कोई नई जानकारी निकल के क्यों नहीं आती है। दोस्तों, अगर आप ये सोचकर वीडियो को देख रहे हैं कोई नया नोटिफिकेशन SEBI कमेटी की तरफ से आया है तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि SEBI कमेटी या SEBI के तरफ से कोई भी नई जानकारी निकलकर बिल्कुल भी नहीं आ रही है। काफ़ी समय हो चुका है, नवंबर में एक छोटी सी जानकारी निकल कर आई थी SEBI कमेटी की तरफ से, उसके बाद से कोई भी जानकारी नहीं है। तो ये बहुत ही दुख की बात है सभी निवेशकों के लिए कि SEBI कमेटी जो है कंटिन्यू अपडेट नहीं करती है अपने निवेशकों को। और जैसा कि आप बहुत से निवेशकों ने बोला है कि सर हमें दस हज़ार से ऊपर कब मिलेगा, तो उस संबंध में भी SEBI कमेटी ने कुछ फ़िलहाल तो नहीं बताया है कि दस हज़ार से ऊपर का रिफंड कब तक शुरू किया जाएगा। देखिए, दस हज़ार से ऊपर का रिफंड करने का सिर्फ और सिर्फ अनुमान लगाया जा सकता है कि हो सकता है एक दो महीने के अंदर आपको दस हज़ार से ऊपर का रिफंड मिल जाए, या हो सकता है कि जल्द ही इसमें कोई प्रगति की जाए पैसा मिलने की, या समय सीमा या जो अमाउंट है दस हज़ार से ऊपर की उसमें कुछ बढ़ोतरी की जाए। क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आने वाले समय में, जैसे कि आपको पता है कि राजनीतिक पार्टियां होती हैं, जब पैसा देने की बात होती है तो वो कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं जिससे PACL का पैसा भी आपको समय से मिल पाए। तो ऐसा कुछ हो सकता है कि पंद्रह बीस दिन या एक महीने के अंदर कि कोई जानकारी ऐसी आ जाए कि आपको दस हज़ार से ऊपर का रिफंड दिया जाए, पर ये गारंटी नहीं है और ये एक अनुमान है जो अनुमान ही है। और कहने का मतलब है कि कुछ ऐसे निवेशक हैं जिन्होंने कहा है कि सर हमारे land allotment में यस है या बाय डिफ़ॉल्ट यस हो चुका है, उसको कैसे सुधारें। तो दोस्तों, अभी आ, क्योंकि land allotment को सुधारने का, यस करने का या नो करने का जो प्रक्रिया है वो SEBI कमेटी की तरफ से जो ऑप्शन देते हैं एडिट करने की प्रक्रिया, उसकी कोई भी जानकारी फ़िलहाल जनता के लिए जारी नहीं की गई है। और अभी land allotment की जो स्थिति थी वो सेम वैसे ही बनी हुई है, उसमें कोई सुधार फ़िलहाल नहीं देखने को मिलेगा। कुछ निवेशकों का ये भी कमेंट है कि सर फ़िलहाल जो पैसे हैं दस हज़ार से कम वाले उनको मिल रहे हैं या नहीं, तो मैं आपको क्लियरली बताना चाहता हूं दोस्तों, फ़िलहाल अगर आज की बात करते हैं तो फ़िलहाल किसी को भी कोई पैसा नहीं मिल रहा है। हालांकि पिछले एक दो महीने पहले निवेशकों को पैसे मिले जिनकी अमाउंट दस हज़ार से कम थी, पर अब जैसे ही आ, एक दो महीने से देखने में आया है कि किसी को पैसे नहीं मिल रहे हैं। और कुछ कमेंट्स ऐसे भी थे कि सर दस हज़ार से ऊपर का जो रिफंड है उसको बढ़ाने में SEBI कमेटी कब तक डिसीजन ले सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर भी कुछ नहीं बताया गया है। SEBI कमेटी का आपसे एक महीने पहले कहना था कि जितने भी बैंक हैं, जो भी पैसा pacl का बैंकों में जमा है, वो अपना पैसा SEBI कमेटी के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दीजिए ताकि हम निवेशकों का पैसा दे सकें। तो SEBI कमेटी ने दोस्तों पिछले महीने ही हाथ खड़े कर दिए थे कि हमारे पास कोई पैसा नहीं है, अगर कोई प्रॉपर्टी वगैरह सेल होती है, बिकती है, तो उसके बाद ही निवेशकों का पैसा दिया जाएगा। तो फिलहाल SEBI कमेटी का मानना है कि उनके पास पैसे नहीं हैं और इसी वजह से निवेशकों को पैसे नहीं मिल पा रहे हैं। और बहुत सारे धरने प्रदर्शन करने के बाद भी SEBI के सामने कोई SEBI ऐसा काम नहीं कर रही है जिससे ये लगता हो कि SEBI कमेटी या सुप्रीम कोर्ट पर किसी प्रकार का कोई असर है दोस्तों। तो सुप्रीम कोर्ट या SEBI कमेटी दोनों ही अपने हिसाब से चल रहे हैं। निवेशक लगभग साढ़े पाँच करोड़ से ज़्यादा हैं, किसी भी निवेशक की कोई सुनी नहीं जा रही है और पैसा भी ज़्यादा नहीं मिल पाया है। जैसा कि आपको पता है लगभग पाँच छः लाख के आसपास ही निवेशक हैं, जिन निवेशकों को पैसा मिल पाया है वो भी दस हज़ार से कम। उसमें भी कम से कम चालीस से पचास परसेंट ऐसे निवेशक हैं जिनका पैसा अभी भी SEBI कमेटी के पास है, यानी कि उनको पैसा नहीं मिला है। हो सकता है वो निवेशक सौ रुपये से लेकर दस हज़ार के बीच हों। तो दोस्तों, और land allotment की भी और वैसे भी जिन लोगों के अकाउंट में कोई प्रॉब्लम है, जैसे आईएफएससी कोड चेंज हो गया, बैंक अकाउंट नंबर चेंज हो गया, उनके भी कमेंट्स बहुत ज़्यादा आए थे कि सर क्या हम अपने बैंक अकाउंट नंबर को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों जो चेंजिंग प्रक्रिया है, यानी कि जो एडिट करने का ऑप्शन था, वो 31 मार्च 2021 को SEBI कमेटी ने बंद कर दिया था। और आप देख सकते हैं, आप 31 मार्च 2021 के बाद दोबारा से अब मार्च आने वाला है और दो महीने के बाद, तो कंटिन्यू ये जो ऑप्शन है बंद है। और SEBI कमेटी को लगभग एक साल हो चुका है या होने वाला है एक दो महीने के अंदर, इस ऑप्शन को वो ओपन नहीं कर रहे हैं। तो निवेशकों के लिए बहुत ही चिंता की बात है। और दोस्तों ये चिंता वाली बात कब तक बनी रहेगी इस पर कुछ भी नहीं कहा जा सकता, जब तक SEBI कमेटी कोई नया कमेंट या कोई नया इश्तिहार वगैरह जारी नहीं करती है। तो दोस्तों फिलहाल जितनी भी जानकारी निकल कर आई है, किसी निवेशक को कोई भी पैसा आज की तारीख में नहीं मिल पा रहा है। जिनको पैसा मिलना था वो मिल गया और आने वाले समय में जिनको पैसा मिलेगा वो कब से शुरू किया जाएगा पैसा मिलने की प्रक्रिया, उसके बारे में कोई जानकारी SEBI कमेटी की तरफ से नहीं दी गई है। तो दोस्तों इसी के साथ आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपके मन में कोई विचार हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर छोड़ें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप pacl से संबंधित जानकारी के साथ साथ अप टू डेट रह सकें। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।